रूद्रपूर छेत्र में नजूल भूमी पर मालिकाना हक को लेकर वर्षों से राजनीती होती रही है जिसको लेकर आज विधायक शिव अरोरा ने पत्रकार बारता की विधायक शेवारोरा ने कहा कि रूदरपुर के नजूल भूमी पर निफासरत हजारों गरीब परिवारों का सपना अपसाकार होने जा रहा है 50 वर्गमीटर के नीचे 2600 परिवारों की फाइल प्रक्रिया तैयार हो गई है जिसको लेकर प्रदेश के मुक्यमंद्री पुषकर सिंग धामी छे मार्श को गांधी पार्क में उनको आशियाने का स्वामित्व पट्टा सौपने पहुचेंगे बता है कि 25 मार्च को सदन में उन्होंने सबसे पहले नजूल भूमी पर मालिकाना हक के विधायक को सदन में रखा था रूद्रपूर से मुकेश मंडल की रिपोर्ट रूद्रपूर की नजूल के मालिकाना हक की बहुत पुरानी मांग की 30 से 40 वरसों से अंदोलन चल रहे थे यहां मलीन बस्तियों के निशूल के मालिकाना हक 50 वर के मीटर तक के लोगों को देने की हमने संकल्प लिया था 2022 के चुनाओं में और 6 मार्च को मानी मुख्य मंत्री जी से हम यहां के पर्थम चरण में 2600 लोगों को निशूल के मालिकाना हक देंगे लगबग 10,000 लोगों को निशल्क मालका नाक दिया जाना है कि निश्ट रूप से जो चुनाओं में हमने यहां के जंता से वादा किया था उस वादे को निभाया है नजूल का मालका नाक लिला है मैं आभारवक करता हूँ इससे मुकंदी पुषकरजिक नामी जी का